Delhi's my home. सारे रंग हैं सारे संग हैं। सलामत रहे तू रोशन रहे है सबकी दुआ दिल्ली।
नमस्कार, मैं हूँ मिनी माथुर और आप हैं मेरे साथ Dilli Dil Se में, जहाँ हम दिल्ली के अलग अलग पहलुओं से आपको वाकिफ कराते हैं। कला, संस्कृति, नृत्य और संगीत। दिल्ली ने हमेशा से ही इसे बढ़ावा दिया है। दिल्ली को देश का सांस्कृतिक यानी कल्चरल कैपिटल माना जाता है। आइए कला और संस्कृति के इस समंदर में गोते लगाते हैं हमारे आज की खास मेहमान के साथ। ये है फ़िल्म मेकर, फ़ैशन डिज़ाइनर, कवि, कलाकार, संगीत प्रेमी और सोशल वर्कर मुजफ्फर अली के साथ। मुजफ्फर साहब, वेलकम टू द शो.
आदाब।
आदाब। फ़िल्म मेकर, आर्टिस्ट, कवि, कलाकार, रिवाइवलिस्ट, डिज़ाइनर, इतने सारे आपके रूप हैं, इनमें से आपका सबसे चहेता रूप कौन सा है?
नहीं, मेरा रूप तो बेसिकली एक इंसान का है और एक एस्थीट का है। और मेरे ख्याल में ये दो चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हैं, हुस्न और और इंसानियत।
जी, बहुत खूब,
तो इनका जहाँ संतुलन बिगड़ जाता है वहाँ आदमी हैवान बन जाता है, शैतान बन जाता है।
सही कहा आपने।
तो मैं इनको बैलेंस करने में मेरी पूरी ज़िंदगी गुजर गई है। तो
पर वो बैलेंस करते करते आपने अपने बहुत अलग अलग रूप और पर्सोना ढूंढ लिए।
क्योंकि सब अंदर से एक है, कोई अलग चीज़ नहीं है। जब आप अपने अंदर की बात दुनिया तक पहुंचाना चाहें तो फिर everything becomes a means to an end. जैसे अब मैं अपने दिल की बात कहना चाहता हूँ तो शायद कभी कलम इस्तेमाल करूँगा, स्केच करूँगा, फिर उसमें से हो सकता है कोई और इमेज बन जाए, फिर एक फ़िल्म बन जाए, फिर मौसीकी पैदा हो जाए।
जी,
शायरी मैं नहीं करता हूँ, हालांकि I am extremely poetry driven.
हमने तो सुना है कि आप अच्छी खासी शायरी कर लेते हैं।
मतलब
You are being मॉडेस्ट.
नहीं, मेरे एक दोस्त ने कहा था कि अगर अच्छी शायरी सुनने को मिल जाए तो शायरी मत करना।
<laughs>
And I think I have stuck to that and I think I am very well off because अगर मैं अपनी शायरी करने लगता तो मुझे किसी दूसरे की शायरी समझ में नहीं आती।
अच्छा।
तो नाउ आई एम बेसिकली, मैं शायरों का खादिम हूँ, मैं उनकी खिदमत करता हूँ।
अच्छा, चलिए ये भी बहुत बड़ी खूबी है।
<laughs>
<laughs> जी बिल्कुल। दुनिया जो आपको जानती है वो as a film maker and an artist जानती है। तो आपने अवध, गमन और उमराव जान जैसी फैंटास्टिक क्रिटिकली अक्लेम्ड फिल्म्स बनाई हैं, लेकिन आपने कभी कमर्शियली फिल्म्स बनाना uh, पसंद नहीं किया। Why is that?
नहीं, दरअसल मेरा यकीन है, और यकीन क्या बल्कि अमली जामा भी मैंने उसको पहनाने की कोशिश की, वो ये कि मेरा सारा काम दर्द से जुड़ा है और जब तक आदमी दर्द नहीं महसूस करता है उसका फ़न बेकार है। गमन का की प्रेरणा मुझको मिली वो गाँव के टूटने से मिली।
जब आपने गमन बनाई थी तो it was lot of your personal story in the film.
हाँ, my personal angst and my personal reactions to what I felt, and I think it was, uh, it touched people, it got some acclaim also.
Lots of acclaim.
But I think uh, it was the right first step as far as my artistic journey is concerned. अब एक शेर है, uh, सिर्फ एक कदम उठा था गलत राह शौक़ में, मंजिल तमाम उम्र हमें ढूंढती रही।
इरशाद। वाह।
तो वो इत्तेफाक से शायद ही सही कदम था और उस कदम, उसी राह के नक्शे कदम पे हम चल रहे हैं।
जी। लेकिन आपने अपने एंगस्ट और जैसे आपने कहा एंगस्ट और दर्द में ही आपने दो और अच्छी फिल्में बना डाली।
वो भी दर्द की थी, उमराव जान का दर्द तो वो भी एक समझिए डेढ़ सौ बरस,
<laughs> जी। ब्यूटीफुल फिल्म। सर आपने उसके बाद बनाई क्यों नहीं फिल्म? दुनिया जानना चाहती है।
वो तो बहुत लंबी कहानी।
<laughs> We have all the time in the world.
नहीं, वो भी एक डेढ़ सौ बरस पुराना गमन था।
जी।
एक, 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 एक बेसहारा लड़की, एक इन अ कैलस वर्ल्ड, उसका एक पूरी एक इमोशनल क्रिएटिव एवोल्यूशन और जर्नी थी। और वो भी ज़मीन से जुड़ी कहानी थी, अवध से जुड़ी हुई कहानी थी।
हम्म। जी।
अवध जो आज वो नहीं रहा जो था उस वक्त, अवध अपने उरूज पे था वो।
एग्जैक्टली। हम्म।
फिर दूसरी, उसके बाद जो मैंने फिल्म बनाई आगमन, आ, मैं समझता हूँ वो मेरे लिए एक बहुत इम्पोर्टेंट संग मील है, क्योंकि जिस इलाके के हम हैं कुटवारा के, वहाँ का सबसे बड़ा मसला है गन्ने का, और वो गन्ने के किसान का किस तरीके से सन तीस से शोषण होता चला आ रहा है और किस तरीके से उस वो मजबूर होता है गन्ना जलाने पे भी अपना।
हम्म। हम्म। वो उसकी कहानी।
It's a very, I mean it's a very touching story, not just personal but it's story of that that landscape, that that humanscape, that whole uh, mindset, you know, which I think bothers me, you know.
It's a personal story. Ji. Ji. Right.
I don't want to see people in the rural countryside troubled the way I find them, you know, and Ganna is an important issue.
Muzaffar साहब, आप सूफिज़्म में बहुत रुचि रखते हैं, हमने सुना है। क्या आपको लगता है कि दिल्ली और सूफिज़्म का भी कुछ पुराना नाता है?
सूफिज़्म तो मेरे ख़्याल में एक कुदरती चीज़ है और हर इंसान के विरसे में आती है, क्योंकि उसका जो पूरा
फ़लसफ़ा है, it's it's a philosophy, isn't it?
नहीं, वो सब मोहब्बत पे है और हर आदमी जो है कोई मोहब्बत से अलग नहीं है।
जी।
जिसमें मोहब्बत नहीं है तो वो इंसान नहीं है। तो सारा खेल मोहब्बत का है।
Peace and love, isn't it? या फिर is more love?
जब मोहब्बत है तो पीस आई जाएगी, बगैर मोहब्बत के पीस, मोहब्बत में पीस नहीं मिलती।
कई बार ऐसा नहीं होता। <laughs> नहीं, बहुत अनरेस्ट भी मिलता है।
<laughs> वो तो फिर मैट्रिमोनियल मामला हो गया, उसमें आप जल मतलब जलन और हसद में उतर गई।
<laughs> बिल्कुल। <laughs>
लेकिन मैं ये अर्ज़ कर रहा था <laughs> तो मैं जब कश्मीर में फ़िल्म बना रहा था उस वक्त जो माहौल था वहाँ और जो मुझे लग रहा था तो एक तरफ तो एक अजीब सा एक टेंशन और तरद्दुद का माहौल था और अंदर अंदर एक अजीब सा हुस्न था वहाँ और वो हुस्न मुझे लगता है सदियों से वहाँ पर महफूज रहा है और वो जब मैं उसकी गहराई में उतरा तो मुझे लगा कि वो सिर्फ फ़कीरों की शायरी का हुस्न था,
अच्छा चलिए, बैक टू सूफिज्म। हम्म
सूफियाना कलाम का हुस्न था, अमीर खुसरो का हुस्न था, जलालुद्दीन रूमी का, जामी का, हाफिज़ का हुस्न था। And that was something that connected me with nature and the humanity. And on the other hand, there was this all this tension and turmoil of कि we didn't know कि आज क्या होगा उस दिन.
हम्म
This was in 89, at the beginning of the insurgency.
ji exactly. So it was a lot of turmoil in the city.
So then I, when I actually I had to literally abandon the project midstream, Zuni की बात कर रहा हूँ.
This हम जूनी की बात कर रहे हैं। जी।
And I came to Delhi in 1990 and settled here for about a good amount of time. तो मैं जब दिल्ली आया तो मुझे एक नई दुनिया खुली और वो दुनिया जो थी वो was actually in a way connected with the fakirs, you know. तो it was connected with fakiri, it was connected with uh, Hazrat Moinuddin Chishti of Ajmer. तो मुझे उसमें काफ़ी सुकून मिला।
हम्म
I started doing more and more films on Sufism. I made two films on Hazrat Amir Khusro also at that time.
hmm Ji.
And I made a serial called Husn Jana. And this was all inspired by being in Delhi, you know.
By मतलब सूफी हाँ।
And uh, then at that time I met Sheila Dikshit.
Ji.
And Sheila ji asked me कि आप अपना वतन लखनऊ छोड़ के यहाँ आए हैं, तो मैं बताइए क्या खिदमत कर सकती हूँ।
हाँ।
तो मैंने कहा मैं ख़ुद खिदमत के लिए आया हूँ। मुझे लगता है कि दिल्ली जो है वो एक फ़कीरों का शहर है, फ़कीरों की बस्ती है, और अगर कुछ मैं खिदमत कर सकूँ इन फ़कीरों की तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी।
हाँ। जी।
तो then I suggested what uh, talked about Amir Khusro. I said कि he is a person who brings things together, he brings languages together, he brings cultures together, he brings art together.
जी।
He, I said let's celebrate his spirit.
जी। तो तब आपने ये जहान खुसरो फेस्टिवल अब तो 10 साल हो गए हैं ऑलमोस्ट।
Uh, फिर मैंने जहान खुसरो के बारे में सोचा। हाँ, बारह साल, सन 2001 में शुरू किया था।
2001 में आपने जहान खुसरो
And one very very good thing about Sheila ji was that she didn't interfere.
Hmm
She didn't allow any interference with the aesthetics or the structure of the festival. She said, let him do it. He's a crazy guy, let him just do it his way. Basic पहला पहला काम तो ये होता है कि मैं साल भर सिर्फ कलाम की खोज में रहता हूँ।
हम्म।
और हर वक्त मैं मेरे पास जितना कलाम आता है और पहुँचता है और मैं जिस कलाम तक पहुँच जाता हूँ किसी तरीके से वो कलाम खींच लेता है। I just select about दस पंद्रह गज़लें मैं उसमें से इंतख़ाब करता हूँ और उनको मैं बैठ के उनको मैं जीता हूँ, उनको तर्जुमा करता हूँ इंग्लिश में ताकि हर आदमी उसको समझ सके, क्योंकि आजकल सबसे बड़ा मसला ज़बान का है।
हाँ। अच्छा। अच्छा। जी। जी।
और उसके बाद फिर जो गाने वाला है, जो पेश करने वाला है, वो भी उसी मोहब्बत के साथ, उसी समर्पण के साथ उस चीज़ को पेश करे ताकि वो लोगों के दिलों में चली जाए।
हम्म। हम्म।
जहान खुसरो की एक एक बैनुल अक़वामी एक इंटरनेशनल फ्रेटर्निटी बन गई है। लोग जानते हैं ये होता है, सब Artist.
अच्छा। That's wonderful. और सब दिल्ली आते हैं इस फेस्टिवल के लिए।
हाँ, पचास मुल्कों से लोग आ चुके हैं। फिर कुछ नए लोगों को दिल्ली से मैं ढूंढता हूँ और साथ साथ हमारे साथ आबिदा परवीन के बगैर तो मैं समझता हूँ ये सफ़र मुश्किल है, क्योंकि उनकी आवाज़ में जो एक पाकीज़गी है वो मुझे नहीं मिल पाती है कहीं।
हम्म। मैं सुन चुकी हूँ उन्हें जहान खुसरो में।
मैंने बहुत ढूंढा।
जहान खुसरो तो अब एक हाईलाइट बन गया है दिल्ली के एनुअल कल्चरल कैलेंडर का।
हाँ, क्योंकि वो एक ख़ास नीयत और पाकीज़गी के साथ होता है, तो ये जो जलसा है ये एक इसमें बड़ा बड़े एहतराम से लोग आते हैं, इतने रिस्पेक्ट के साथ आते हैं कि अगर वो रिस्पेक्ट के साथ ना आए तो उनको वो मज़ा भी नहीं आएगा।
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। दिल्ली आपको स्पेसिफिकली कैसे इंस्पायर करती है?
दिल्ली में कम से कम सुकून है, आदमी ख्वाब देख सकता है, रैट रेस नहीं है इतनी ज़्यादा। मैं तो स्टेप बाय स्टेप चलता हूँ। दिल्ली है तो उसके लिए फिर मेरे लिए लखनऊ भी है, फिर मेरे लिए कुटवारा भी है।
जी।
तो इन हाँ, तो मैं दिल्ली से लखनऊ को एम्पावर कर सकता हूँ, लखनऊ से दिल्ली को कुटवारे से जोड़ सकता हूँ।
तरह तरह की अलग अलग इंस्पिरेशंस और प्रेरणाएं। अरे वाह, ये तो बहुत ही सही आइडिया है।
ये पूरा मेरा प्रोग्राम चला करता है दिमाग में। लेकिन दिल्ली से बहुत कुछ मुझे मिला है और सबसे बड़ी चीज़ ये कि यहाँ there is a lot of human energy और मुख्तलिफ़ तरह के लोग हैं यहाँ पर जो मुख्तलिफ़ चीज़ों में दिलचस्पी है, रुचि है और उनको हम अपने अवध से भी जोड़ सकते हैं।
हम्म। जी।
तो ये सब दिमाग में चला करता है मेरे। दिल्ली वाकई एक नायाब जगह है और फ़कीरों की जगह है, सबसे बड़ी बात ये है।
एक्चुअली मुजफ्फर साहब, दिल्ली की मुझे एक और बात बहुत अच्छी लगती है और वो ये कि यहाँ पर हर धर्म, हर जाति और संप्रदाय के लोग बसते हैं, लेकिन फिर भी दिल्ली सबकी है। कोई भी एक कम्युनिटी यहाँ पर बाकियों पर हावी नहीं होती है। तो सेक्युलरिज्म जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन का अहम पहलू, अ, क्या आप मानते हैं कि दिल्ली जो है वो इसका प्रतीक है?
शेर है ना, वहशत ने वो भी लूट ली दम भर में दोस्तों, जो मुद्दतों में आई थी शाइस्तगी हमें।
वाह, बिल्कुल, एग्जैक्टली।
तो वहशत का तो कोई जवाब नहीं, वहशत कभी भी पैदा हो सकती है। हम हमारा काम है और हमारी खिदमत ये है कि ये वहशत ना आए, और वहशत आए तो मोहब्बत की वहशत आए।
हम्म।
तो ये अदब का मामला है, मोहब्बत का मामला है जो दिल्ली में कायम है और मैं किसी की तारीफ़ नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसमें शीला जी का बड़ा हाथ
वैसे music, dance, theatre, fine arts, Delhi सरकार ने इन सबको बढ़ावा देने के लिए सालाना दिल्ली सेलिब्रेट्स के बैनर के तहत अलग अलग तरह के फेस्टिवल्स ऑर्गेनाइज करे हैं, जैसे कि भक्ति संगीत, Qutub festival, Sufi festival, music in the park, Bharatendu Natya Utsav. Muzaffar साहब, क्या आपको लगता है कि दिल्ली सरकार के इस प्रयास ने कदरदानों और कलाकारों के बीच की जो दूरी है उसको कम किया है?
नहीं, ये बहुत अच्छी पहल है और दिल्ली हमेशा से एक सांस्कृतिक शहर रहा है और यहाँ पर मैंने देखा कि एक वक्त था कि बहुत से लोग बम्बई में रहते थे, बहुत से पेंटर्स और बहुत से गाने वाले, वो उनका एक वहाँ से मूव करके दिल्ली भी आके रहे।
हम्म।
तैयब मेहता वगैरह एक दौर था यहाँ सब रहते थे, हुसैन साहब यहाँ रहते थे।
जी या
एक कदर तो दिल्ली में रही है और ख़ास तौर से पिछले दशक में जो एक आगाही पैदा हुई है कल्चर को लेके, वो वाकई काबिल तारीफ़ है। उसने लोगों को सेंसिटाइज़ किया है।
इनफैक्ट मैं सभी को बताना चाहूँगी कि दिल्ली सरकार कई मनोरंजक फेस्टिवल्स के द्वारा, जैसे कि kite festival, mango festival, Delhi के पकवान, इत्र फेस्टिवल, लोकल क्राफ्ट्स और आर्टिजन्स को भी बहुत बढ़ावा देती है, जिसमें देश ही नहीं बल्कि विदेश के भी पर्यटक इसका लुत्फ उठाते हैं। तो मुजफ्फर साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि ये जो लोकल आर्ट्स और क्राफ्ट्स हैं, इनके प्रति जो है दिल्ली वालों को अवेयरनेस मिलती है and in a way it keeps the traditions alive.
दस्तकारों का बड़ा फ़ायदा होता है ये जो दिल्ली हाट वगैरह बनाया है और पूरा ये एक तरीके से देखा जाए जो कनॉट प्लेस में राजीव गांधी भवन है।
या जी जी।
I think it's it's become an institution I think and Delhi एक मरकज़ बन गया है दस्तकारी का लोगों तक पहुंचने का।
हम्म।
ये तो नहीं है कि दुनिया को दस्तकारी की ज़रूरत नहीं है, दस्तकारी के बगैर तो लुत्फ़ नहीं है ज़िंदगी का।
बिल्कुल।
हम भी एक दस्तकार हैं और अगर हम दस्तकार ना होते तो हम कुछ भी ना होते।
आपको तो काफ़ी कदरदान मिल गए लेकिन छोटे छोटे क्राफ्ट्समैन को भी मिलते रहते हैं दिल्ली में।
<laughs> हमें तो ये तो वो छोटे छोटे ही तो हमारे साथ हैं और हम उनके साथ हैं।
एंड जी बिल्कुल। वैसे दिल्ली एक ऐतिहासिक शहर है, ये तो सभी जानते हैं। यहाँ कितने ही स्मारक वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स माने जाते हैं। इनके संरक्षण में सरकार निरंतर जुटी है। इनफैक्ट आप भी एक ऐसी संस्था के सदस्य हैं, इंटैक, जो कि है Indian National Trust for Art and Cultural Heritage. तो आप एक कलाकार बतौर इस क्षेत्र में कैसे इन्वॉल्व हो गए?
क्योंकि बग़ैर कलाकार के तो कुछ हो ही नहीं सकता है ना। मतलब वो हुस्न परस्त है, वो जहाँ उसको माहौल बिगड़ा हुआ लगता है उसको, उसके दिल को तकलीफ़ होती।
हम्म। तो आपको स्मारक में भी हुस्न दिख जाता है, हुस्न दिख जाता है।
हाँ वो हुस्न पत्थरों में होता है, खंडरों में होता है। जहान खुसरो हम लोग खंडर में करते हैं, वो खंडर निखर आता है।
हम्म।
इंटैक्ट ने बहुत बड़ा काम किया है, पूरे शहर को डॉक्यूमेंट कर लिया है, मैप कर लिया है, छोटी छोटी बड़ी बड़ी इमारतों की एक पूरी उन्होंने एक डिटेल वो बनाई है, फेरिस्त का एक two volume book, it's a very nice detailed book on every single heritage building.
हम्म। हम्म। फहरिस्त बना ली है। हम्म। oh wow. Actually Delhi सरकार युवा कलाकारों की हौसला अफजाई के लिए युवा नाट्य समारोह और festival of young musicians and dancers जैसे इवेंट्स का आयोजन करती है। साथ ही सीनियर कलाकारों को फाइनेंशियल असिस्टेंस और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड्स भी देती है। तो मुजफ्फर साहब, यंग टैलेंट को इनकरेज करना और सीनियर आर्टिस्ट को बढ़ावा देना, उनको आदर देना, ये सब जो है ये कला और संस्कृति को बढ़ावा देने में कितना मायने रखती है?
नहीं, ये तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर देखिए पुराने ज़माने में दूसरे तरह की पेट्रनेज होती थी, राजा महाराजा थे, बादशाह थे।
हम्म जब राजा महाराजा हम्म
अब जो है वो पेट्रनेज शिफ्ट होके एक हद तक अवाम के साथ भी आ गई है, इंडिविजुअल्स के साथ आ गई, लेकिन जो सरकार का एक रोल होता है वो एक बिल्कुल जिसे कहना चाहिए बेलॉस रोल होता है, they have a bigger picture.
हम्म। हम्म।
तो वो बहुत ज़रूरी कि अगर अगर उनको एक बड़ी तस्वीर उनके सामने नहीं होगी कला की, कलाकार की, कलाकार के मसलों की, तो एक एक समझिए अंधकार होगा वहाँ पर।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि इस माहौल में दिल्ली सरकार ने बहुत कुछ किया है, एक रोशनी पैदा की है कला के ज़रिए से, दस्तकारी के ज़रिए से, और बग़ैर इज़्ज़त दिए हुए तो कला अब वो हाँ, सबसे बड़ी म्यूज़ तो कलाकार के लिए इज़्ज़त होती है, जहाँ उसको इज़्ज़त मिलती है वहीं वो वहाँ वो खिल खिल जाता है।
हम्म। जी। कला पनप ही नहीं सकती है बिना इज्जत के। जी। प्रेरित हो जाता है। एब्सोल्युटली। ऐसी क्या बात है दिल्ली में जो एक्चुअली आर्टिस्ट्स और people who associated with culture उन्हें अट्रैक्ट करती है?
नहीं, दिल्ली तो मतलब इसमें है एक नशा, एक मतलब मैंने आपसे कहा एक ये एक एक वाइब्रेशन है, एक स्पिरिचुअल वाइब्रेशन है, एक अंडर करंट है दिल्ली में जो लोगों को खींचता है, कलाकारों को खींचता है।
जी।
और मेरी बस दुआ है कि ये कायम रहे और मतलब सांप्रदायिकता से बिल्कुल दूर रहे।
दूर रहे।
हाँ,
एब्सोल्युटली। मुजफ्फर साहब, आपके शायराना अंदाज की तो हम बात कर ही चुके हैं, तो क्यों ना दिल्ली को लेकर एक खूबसूरत सा शेर हो जाए।
दिल्ली के न थे कूचे और आक़ मुसव्विर थे, जो शक्ल नज़र आई तस्वीर नज़र आई।
अरे वाह।
मीर साहब का शेर।
जी, ये मीर साहब का शेर है। वंडरफुल। ये बताइए कि अ, दिल्ली की ऐसी कौन सी बात है या दिल्ली का कौन सा पहलू है जो आपके दिल के सबसे करीब है?
एक तो दिल्ली के पेड़, यहाँ दिल्ली में अभी भी बहुत पुराने कदीम बड़े पेड़ हैं जो बहुत कम मिलते हैं।
हरियाली है और हाँ।
लोधी गार्डन्स आप देख लें या पुराना जो लुटियंस का दिल्ली है वो देख लें।
हम्म।
फिर जो दिल्ली के बागात हैं, जो यहाँ जिस तरीके से बागों को मेंटेन किया गया है, मेरे ख़्याल में बहुत कम शहरों में इस तरीके से किया गया है।
The gardens. जी।
फिर जो दिल्ली की इमारतें हैं वो भी बड़ी अच्छी, ज़्यादातर बहुत अच्छी हालात हालत में हैं। फिर दिल्ली के लोग भी काफ़ी मुहज़्ज़ब हैं, दिल वाले हैं।
दिल वाले हैं।
और फिर एक, एक कला का जो माहौल है दिल्ली में, एक एक ताज़ी हवा जो दिल्ली में चलती है वो कम, हम तो हमने तो आपको पूरी पहले दुनिया घुमा दी, अब हम दिल्ली की बात कर रहे हैं।
हम्म।
दिल्ली में बहुत ज़्यादा जिसे कहना चाहिए सुकून और आराम है जो कम शहरों में इस वक्त दुनिया के।
हम्म। पिछले कुछ सालों में आपने दिल्ली में क्या बदलाव देखे हैं?
अच्छी चीज़ तो ये हो गई है कि कि जो दिल्ली गवर्नमेंट की एक सोच है वो एक आगे की सोच है।
हम्म।
मतलब बहुत पहले हमने देखा कि अब दिल्ली जो है एक, यहाँ पर जो सड़कें हैं बहुत उम्दा हो गई हैं, फ्लाईओवर्स बहुत अच्छे हो गए हैं, मेट्रो ने एक पूरी दुनिया बदल दी।
हम्म।
मेट्रो जो है, मैं बधाई देता हूँ दिल्ली गवर्नमेंट को कि उसने बिल्कुल एक नक्शा बदल दिया।
रेवोल्यूशनाइज कर दिया ट्रैवल को दिल्ली में, ये तो बात है।
हाँ, ऐसी जगह से आदमी ऐसी जगह पहुँच जाता है जो कभी ख्वाब में भी नहीं सोच सकता है कि कोई रहता है, मैं क्या कहते हैं, ईस्ट दिल्ली, वो
कुछ सालों पहले अगर चांदनी चौक जाना होता था तो मतलब दिनों दिन की प्लानिंग होती थी कि इतनी दूर जाना है, कैसे पहुंचेंगे, और अब तो एक दस मिनट में पहुंच सकते हैं।
नहीं, बहुत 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 फ़र्क पड़ गया है। एक पूरा उससे कल्चर बदल गया दिल्ली का, हर चीज़ आसान हो गई है, करीब हो गई है।
जी। जी। हम्म।
ये बहुत बड़ा एकदम air condition, so it's very clean and neat.
या
It's like दुनिया का के बड़े से बड़े शहर से आप दिल्ली का मुकाबला कर सकते हैं।
तो अगर आपको अ, कुछ ऐसी चीज़ बदलनी पड़ती दिल्ली के बारे में तो आप क्या बदलते? कोई भी चीज़।
नहीं, बदलने की तो देखिए हम हिम्मत नहीं कर सकते, लेकिन इतना ज़रूर है कि अगर लोगों की मानसिकता में एक मोहब्बत, इंसानियत और कौमी एकजहती कायम है।
हम्म।
दिल्ली दिल्ली नहीं है, दिल्ली एक हिंदुस्तान का एक एक वो है नमूना।
हम्म।
दिल्ली में हर तरह के लोग हैं, साउथ के भी हैं, नॉर्थ ईस्ट के भी हैं, कश्मीर के भी हैं, पूरी पूरी बस्तियाँ हैं अलग अलग ख़ित्तों की अलग अलग रीजन्स की।
जी बिल्कुल। हम्म।
और वो रहते हैं अपने अपनी दिल्ली उनकी वही दिल्ली है।
Their own version of Delhi जी।
लद्दाख के हैं तिब्बत के हैं मतलब कहाँ के लोग नहीं हैं यहाँ पर।
बिल्कुल।
और दिल्ली उनको अपने दिल से लगाए है। तो ये बहुत बड़ी बात है हाँ।
और सभी के लिए जगह है। सरप्राइजिंग बात यही है, जैसे हमने पहले भी कहा था कि कोई कम्युनलिज्म नज़र नहीं आता in spite of हैविंग people from all over the country.
हाँ ये बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी बात है। और यही हिंदुस्तान है जो दिल्ली है वो हिंदुस्तान है।
माइक्रोकॉज्म है।
माइक्रोकॉज्म है अगर हिंदुस्तान हमारा ऐसे ही हो जाए तो बहुत बड़ी बात है।
जी actually what a wonderful thought. ये बहुत कम लोग जानते हैं कि आप अच्छे खाने पीने के बहुत शौकीन हैं और और दिल्ली जो है ये तो बहुत मानी जाती है you know for its wonderful you know cuisine. तो ऐसी कौन सी आपकी you know कुछ पुरानी यादें हैं किसी पर्टिकुलर रेस्टोरेंट से जुड़ी या कोई ऐसी जगह जहां आप जाना पसंद करते हैं, जहां आप खाना खाना पसंद करते हैं?
दिल्ली तो वाकई खानों का भी शहर है <laughs> तो कोई शक नहीं है। और अब ज़ाहिर है पुरानी दिल्ली हम लोग जाया करते थे, एक ज़माना था करीम के वहाँ, हुसैन साहब भी वहाँ जाते थे।
हम्म।
अब पता नहीं वो वहाँ, अब तो मैं बहुत दिन से गया नहीं है।
नहीं नहीं, बिल्कुल दुरुस्त है, मेरा एनुअल हॉन्ट है वहाँ पर।
सही है, चलें। और फिर ये यहाँ का दिल्ली में जो चाट मिलता है बंगाली मार्केट वगैरह के आसपास, हर तरह के खाने हैं यहाँ पर, मतलब फाइव स्टार से लेके सड़क के खाने।
बिल्कुल जी।
There's some fabulous restaurants here in Delhi.
कला और संस्कृति को दिल के इतना करीब रखने वाले आप जैसे कलाकार को दिल्ली दिल से सलाम करती है। वेल, मुजफ्फर अली साहब के साथ बातें करके हमें भी दिल्ली के इस अनूठे पहलू के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिला है। हम फिर मिलेंगे एक और दिलचस्प हस्ती के साथ और महसूस करेंगे दिल्ली की धड़कन। तब तक मिनी माथुर और दिल्ली दिल से की तरफ से अलविदा।
Delhi is my home. This is where I belong. हौसले हम में कुछ कर दिखाने के, रुके ना रुके हम, रुके ना रुके हम, सलामत रहे तू रोशन रहे, है सबकी दुआ दिल्ली।